अक्सर हम paneer की रेसिपी इसलिए नहीं बनाते क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती है और लगता है यार बड़ा झमेला है उसे बनाने में। तो चलो इजी तरीके से बनाते हैं। मैं भी सोच रही थी paneer मैं बाहर से ले आती हूँ और हल्की फुल्की सब्ज़ी बना लेती हूँ। जब मैंने बाहर के नज़ारे देखे तो धूप बहुत तेज़ थी और मैंने कहा यार इतनी धूप में मैं नहीं जा रही। तो चलो paneer बनाते हैं घर पे। तो यहाँ दूध लिया है मैंने और इसमें डाला है मैंने दही। हाँ, मैं दही से फाड़ रही हूँ और दही खट्टा होगा तो बहुत जल्दी फटेगा, नहीं तो यार टाइम लगेगा। देखो कितना लत्थेदार paneer फटा है। दही का paneer काफ़ी अच्छा टेस्ट भी करता है, मतलब मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। और उसके बाद मैं इसको एकदम स्क्वायर शेप देकर इसको मैं अच्छे से ना फ्रीज़र में रख दूँगी पाँच मिनट के लिए नहीं, सिर्फ दो मिनट के लिए। <laughs> ठीक है, तब तक क्या करते हैं ना, यहाँ पे ऑयल लेते हैं, उसमें सब जितने भी साबुत मसाले होते हैं जैसे कि इलायची, लौंग, काली मिर्च, ये सब डाल देते हैं। उसके बाद प्याज ना बस बड़ा बड़ा काट के डाल दो, लाल मिर्च, फिर जिंजर गार्लिक ये सब डाल दो। उसके बाद टमाटर डाल दो, मतलब बड़े बड़े कटे हुए टमाटर डाल दो। फिर उसके बाद थोड़ी थोड़ी चीज़ें डाल देते हैं जैसे कि नमक है, काली मिर्च का पाउडर है और चिली फ्लेक्स है। बस देखो एक्स्ट्रा मसाला डालने से ना चीज़ें बहुत मेसी बनती हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि उसमें स्वाद आता है, मुझे लगता है कि चीज़ें और बेकार बन जाती हैं। तो जहाँ ज़रूरत नहीं है ना वहाँ नहीं डालने का। उसके बाद फिर डालो पानी और इसे उबलने दो, <laughs> इसे पकने दो ना कम से कम दस मिनट के लिए। अब दस मिनट हो गए, ये उबल गया है, ठंडा करके इसको पीसना है। तब तक क्या करते हैं ना, हम डालते हैं ऑयल में थोड़े से साबुत वाले <laughs> प्याज, मतलब ये ना प्याज जब सब्ज़ी में आता है ना तो मुझे बड़ा मज़ा आता है। और उसके बाद क्या करते हैं ना, यहाँ पे मैंने तेल लिया है, थोड़ी सी कलौंजी डाली है और जो मसाला अभी हमने बनाया था ना स्टार्टिंग में जो चीज़ें करके, वो मसाला हम यहाँ डाल देंगे और उसको पकाएँगे। वैसे तो पका हुआ ऑलरेडी है, मतलब तब भी सब्ज़ी काफ़ी इजी है क्योंकि इसमें कुछ खास ज़्यादा पकाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। मतलब चीज़ें ऑलरेडी पकी हैं, बस फॉर्मेलिटी करनी है कि हाँ भाई तेल में डाल दो, पका लो, प्याज डाल दो, पका लो। उसके बाद क्या है ना, जो मैंने paneer फ्रीज़र में रखा था, अब बारी आती है उसे कट करने की। तो यहाँ मैंने paneer ले आई हूँ निकाल के फ्रीज़र से। अब उसके बाद क्या है ना कि जो paneer है इसको ना मैं सोच रही थी कौन से शेप में काटूँ, तो मुझे shadi wala paneer याद आया। उसमें अ, मतलब ट्रायंगुलर शेप में कटा होता है। मतलब किसी भी शादी में जाओ ना, मतलब paneer अगर सर्व करो तो यार मतलब paneer को देख के ही लगता है कि सब खा जाओ। <laughs> लेकिन यार वही होता है ना कि एक बार सर्व कर लो वो इतना हैवी हो जाता है कि और खा ही नहीं मिलता है। तो और फिर बाद में आके लगता है कि यार काश और खा लिया होता, काश और खा लिया होता, तो वही वाला फील आता है। तो यहाँ पे मैंने इसीलिए ट्रायंगुलर काटा है क्योंकि मुझे घर पे वो फील अच्छा लगता है ना, घर पे आराम से बैठे खाओ। तो अब कुछ खास करना नहीं है, paneer डालने के बाद बहुत चलाना नहीं है और ये सब्ज़ी बन के तैयार है। खाओ पियो मज़े करो।